So hey guys, मैं हूँ Atreyee and welcome back to my YouTube channel my makeup vibes. And guys, आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही simple Raksha Bandhan makeup look share करने वाली हूँ। मुझे बहुत दिनों से जुकाम थी, इसलिए मैं कोई भी वीडियो शूट नहीं कर पाई, लेकिन मुझे आज मेकअप करने की बहुत ज़्यादा मूड हो रही थी, तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ एक simple Raksha Bandhan makeup look share करूँ, क्योंकि सामने ही रक्षाबंधन आ रही है। I hope guys इस वाली वीडियो आप लोगों को बहुत ही अच्छी लगेगी। तो चलो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस, हर बार की तरह सबसे पहले मैं यहाँ पे मेरे स्किन केयर रूटीन को फॉलो कर लूँगी। एंड स्किन केयर के लिए मैं यहाँ पे लॉरियल पेरिस की one point five percent hyaluronic acid serum को मेरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। Then मैं पॉन्ड्स के लाइट जेल मॉइस्चराइजर क्रीम को मेरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। ये भी मेरे बहुत ही फेवरेट एक मॉइस्चराइज़र क्रीम है। मैं हर वीडियो में इसे ही अप्लाई करती हूँ क्योंकि ये बहुत ही अच्छे मॉइस्चराइज़र है। Then मैं यहाँ पे आयुर की स्ट्रॉबेरी लिप बाम के अप्लाई कर लूँगी। Then मैं स्विस ब्यूटी के प्राइमर का अप्लाई कर लूँगी। ये एक हाईलाइटिंग प्राइमर है। मैं बहुत ही सिंपल एक मेकअप लुक क्रिएट करूँगी, इसलिए मैं कोई भी हैवी प्रोडक्ट की यूज़ नहीं करूँगी। तो मैं फुल फेस पे पहले प्राइमर को अप्लाई कर लूँगी बहुत ही अच्छे से। ये प्राइमर थ्री शेड में आ जाती है, एक नेचुरल टिंट, एक गोल्डन टिंट, एक पिंक टिंट। टिंट है वो हर स्किन कलर को शूट करते हैं। जो गोल्डन टिंट है वो डार्क और डस्की स्किन कलर को शूट करते हैं, और जो पिंक टिंट है वो फेयर और मीडियम स्किन टोन को शूट करते हैं। एंड गाइस then मैं लैक्मे सी सी क्रीम का अप्लाई कर लूँगी। मैं इस वाले मेकअप लुक में कोई भी फाउंडेशन की यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि बहुत ही सिंपल एक मेकअप लुक है। मैं पहले सी सी क्रीम को डैप डैप करके मेरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। Then एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको ब्लेंड कर लूँगी।
And guys foundation बहुत ज़्यादा हो गई थी इसलिए मेरे फेस इतने ज़्यादा वाइट लग रही है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे कॉन्सीलर को अप्लाई कर लूँगी। एंड कॉन्सीलर के लिए मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी की कॉन्सीलर को अप्लाई कर रही हूँ। एंड गाइस स्विस ब्यूटी एक ऐसी ब्रांड है जहाँ पे अफोर्डेबल प्राइस में बहुत ही अच्छे अच्छे प्रोडक्ट मिल जाते हैं। सो, मैं कॉन्सीलर को मेरे अंडर आइज पे, मेरे नोज़ पे, मेरे अपर हेड पे, मेरे गलों पे जहाँ पे भी डार्क स्पॉट है वहाँ पे और मेरे लिप्स के दोनों साइड पे अप्लाई कर लूँगी। Then उसी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको ब्लेंड कर लूँगी। एंड मेरे कॉन्सीलर की शेड नेम है zero six clear mayon. Concealer अच्छे से अप्लाई हो जाने के बाद मैं मेबेलिन की फिट मी कॉम्पैक्ट पाउडर से मेरे फुल फेस को सेट कर लूँगी। ये कॉम्पैक्ट पाउडर एक मैट फिनिश प्रोवाइड करते हैं, तो ऑयली स्किन वालों के लिए एक बहुत ही परफेक्ट कॉम्पैक्ट पाउडर है। सो कॉम्पैक्ट पाउडर फेस पे अच्छे से अप्लाई हो जाने के बाद मैं कॉम्पैक्ट पाउडर को मेरे नेक पे और मेरे ईयर पे भी अप्लाई कर लूँगी, ताकि मेरे फेस और मेरे नेक और ईयर के कलर में कोई भी डिफरेंट ना दिखे। एंड गाइस उसके बाद मैं स्विस ब्यूटी की मेकअप सेटिंग स्प्रे से मेरे मेकअप को पहले सेट कर लूँगी और उसके बाद मैं मेरे आईब्राउज को क्रिएट कर लूँगी। एंड आईब्राउज को क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पे ग्लैम ट्वेंटी वन के आईब्राउज पैलेट को यूज़ कर रही हूँ और इसमें से ब्राउन एंड ब्लैक शेड को पिक करके दोनों को अच्छे से मिक्स करके उससे मेरे आईब्राउज को क्रिएट कर लूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे एन वाई बे की ब्लैक लाइनर को अप्लाई कर लूँगी और मैं यहाँ पे एक थिन लाइनर को ड्रॉ करूँगी। Then मैं नायका की कर्लिंग पावर कर्ल मास्करा से मेरे आईलैश को कर्ल कर लूँगी और मैं यहाँ पे कोई भी फॉल्स लैशेस को वेयर नहीं कर रही हूँ।
So mascara अच्छे से अप्लाई हो जाने के बाद मैं लैक्मे आइकॉनिक काजल को मेरे वाटर लाइन पे अप्लाई कर लूँगी और मैं काजल को बहुत ही डीप अप्लाई करूँगी। काजल अप्लाई हो जाने के बाद मैं गोल्डन शिमर शेड को मेरे आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी।
मैं पहले सोचा था कि मैं इस वाले I look में कोई भी आई शेडो को अप्लाई नहीं करूँगी, लेकिन मैं बाद में सोचा कि एक शिमर शेड को अप्लाई कर लेती हूँ, इसलिए मैं इसका अप्लाई किया है। Then मैं स्टेक वर्क के एक ब्लश को अप्लाई कर लूँगी और इसकी शेड नेम है peachy lady three cheeky girl blush. Then मैं हाइलाइटर को अप्लाई कर लूँगी एंड हाइलाइटर के लिए मैं यहाँ पे मेबलिन के मास्टर क्रोम के हाइलाइटर को अप्लाई कर रही हूँ in this shade rose gold molten. मैं फिंगर की हेल्प से ही मेरे विजुअल पॉइंट को हाईलाइट कर लूँगी। एंड गाइस लिप लाइनर के लिए मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी के लिप लाइनर को वेयर कर रही हूँ। एंड लिपस्टिक के लिए मैं यहाँ पे नायका की एक मिनी लिपस्टिक को वेयर कर रही हूँ in this shade Madras Kaapi. At last मैं स्विस ब्यूटी के मेकअप सेटिंग स्प्रे से मेरे मेकअप को सेट कर लूँगी। And guys this is my final look. I hope आप लोगों ने मेरी इस वाले लुक को एंजॉय किया है।
So guys I hope आप लोगों को मेरी इस वाली मेकअप लुक अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो please like share and subscribe कर देना और मुझे बहुत सारा प्यार देना ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो कंटेंट ला सकूँ। एंड गाइस मैं मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक लिंक को उसको यहाँ पे स्क्रीन पर मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो प्लीज़ आप लोग चेकआउट कर लेना। Thank you guys, love you, bye, take care.